प्रमे छे, S, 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 यानि भुजा-भुजा-भुजा-भुजा समरूपता प्रमे यदि दो त्रिभुजों में एक त्रिभुज की भुजा एं, दूसरे त्रिभुज की भुजाओं के समान उपाती हों, तो वे दोनों त्रिभुज समरूप होते ह grain प्रमे 6 पे बात करने जा रहे हैं जिसे आप SSS ये भुजा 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 प्रमे के नाम से जानते हैं इस प्रमे में दो त्रिभुजों के समरूपता के बारे में बात हो रही है और हम ये कह रहे हैं कि यदि दो त्रिभुजों में एक त्रिभुज की भुजाएं दूसरे त्रिभुज की संगत भुजाओं के समानुपाति हों तो वे दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं आप देखिए हाँ पर दो त्रिभुज आपके सामने बने हुए हैं त्रिभुज A, B, C है और त्रिभुज D, E, F है इसमें हमें दिया हुआ है कि इनके भुजायां समानों पाती हैं यानि A, B बटे, D, E, बराबर A, C, बटे, D, F, बराबर B, C, बटे, E, F, एक बार ठीक से देख लें इसे, A, B भुजा, बटे, D, E, भुजा, फिर पहरे त्रिभुज की A, C, बटे, D, F, फिर पहरे त्रिभुज की B, C, और दूसरे त्रिभुज की B, E, F, तो इनके बीच जो नुपात है वो आपस में बराबर हैं, यह हमें दिया हुआ है, यह हमारे पहला और महत्पुन कतान है, इसे आप याद रखेंगे, इसे ध्यान में रखेंगे, तो यह बात हमें दी हुई है, और हमें सिद्ध करना है, कि दोनों त्रिभुज, A, B, C और त्रिभुज, A, B, C, और त्रिभुज, D, E, F, समरूप हैं, यह हमें सिद्ध करना है, अब देखिए, यह हम कैसे आके बढ़ेंगे, इसमें दो-तीन हिस्से हैं, पहले तो हम इस त्रिभुज की कुछ हिस्सों को यहाँ पर रशना की रूप में लेंगे, और हम इसके जैसे एक त्रिभुज की हां रशना करने कोशिश करे सिद्ध करना होगा, और जो त्रिभुज यहाँ पर बनेगा, उसको इस बड़े त्रिभुज के समरूप सिद्ध करेंगे, यह दो महत्पूर्ण हिस्से इस प्रमय के, तो हम यहाँ पर एक बिंदू P इस तरह से लेते हैं, कि वो ठीक A B के बराबर हो, यह हमने बिंदू P यहाँ पर जो A B के बराबर है, तो हम इसे रशना के अंतरक्त लिखते हैं, रशना में हमने बिंदू P D P इस प्रकार लिया कि D P A B के बराबर है, यह आप लिख सकते हैं A B बराबर D P, और ठीक उस तरह से एक बिंदू Q यहाँ पर इस तरह से लिया, भुजा D F पर कि वो A C के बराबर हो, तो आप लिख सकते हैं A C बराबर D Q, फिर से देख लिजिया, हमने यहाँ पर बिंदू P इस प्रकार लिया, D E पर कि जो D P है वो A B के बराबर हो, तो हमने लिखा A B बराबर D P है, और ठीक इस तरह से बिंदू Q हमने यहाँ पर D F पर इस प्रकार लिया, कि D की क्यू एसी के बराबर हो तो हमने इसे लिखा कि एसी बराबर डी क्यू यह हमने रशना कि और रशना में एक काम हमने और किया कि पी और क्यू को आपस मिला दिया चली यह वाले भी काम कर लें हम पी और क्यू को इनको आपस मिलाएं हम तो एक और भुजा बंती है से हम इस तो आप देखिए, ऐसा करने पर आपको एक नया त्रिभुज DPQ मिल रहा है, इस DPQ की मदद से हमें 2-3 काम करने होंगे, करमशा आगे देखते जाईए, तो अब आप देखिए, कि त्रिभुज DPQ और त्रिभुज DEF में, चुकि एक संबन्ध हमें यहाँ पर मिला हुआ है, और इस संबन्ध में आप देख रहें कि AB और D का जो अनुपात है, वही अनुपात AC और DF का है, तो यहाँ पर हम AB और AC को करमशा, DP और DQ से रिप्लेस करेंगे, तो हम इतने हिस्से को यहाँ से उठाएं, और नीचे लिखें, वो पत्ती वाले हिस्से में हम आ रहे हैं, इस वाले हिस्से को हमें हसलें, कि AB बटे DE बराबर AC बटे DF हमें यह दिया हुआ है, और यहाँ पर आपने AB के जगापर DP रशना की है, तो AB को आप इस DP से रिप्लेस करेंगे, तो आपको मिलेगा, DP बटे DE बराबर AC, यहाँ जो AC है, आप देखें, AC को आपने DQ के बराबर किया है, तो AC के जगापर आप लिखें, DQ तो DQ बटे DF, यही कथन आपको इस नए रूपे मिल रहा है, और आपने क्या किया, AB के जगापर DP लिखा, और AC के जगापर DQ लिखा, क्योंकि आपने यहाँ पर लिया हुआ है, अब ऐसा करने पर आप देखें क्या मिल रहा है, DP बटे DE मिल रहा है, और यहाँ मिल रहा है, DQ बटे DF, जो अनपात आपको इस त्रिभूज इस बड़े त्रिभूज मिल रहा है, तो नपात को आप इन दोनों त्रिभूजों में देख रहे है, इस छोटे वाले त्रिभूज में और बड़े वाले त्रिभूज में, अब आप देखें, थोड़ा सा हम इसको रुपांतरित करें, इसको उल्टा करके लिखें, इसे हम लिखते हैं, अब इन दोनों इस समी करेंड में, आप दोनों पक्षो में एक एक घटाते हैं, तो क्या होता इसे देखिया? दे बटे डीप मानस वन बराबर दी ऐफ बटे डी क्यू मानस वन, इसको आप हल करेंगे तो आपको मिलेगा, DE-DP बटे DP बराबर यहां आपको मिलेगा DF-DQ बटे DQ यह तो आपने गड़ीती रूप से यहां पर से दिखिया लेकिन पिक्चर में देखे इस डाग्राम में देखे हो क्या रहा है DE-DP DE-DP फिर से देखिया DE-DP DE पूरी यहां से यहां तक के लंबाई है और आप उसमें DP को निकालना है तो आपके पास PE बचेगा तो आप इसको लिख सकते हैं इस पूरे के बदले आप लिखेंगे यहां पर बराबर PE बटे DP ठीक इसी तरह से आप इसको देखिए DF-DQ DF-DQ यह आप लिखते हैं तो आपको मिलता है QF तो आप इसको लिख लें QF बटे DP जो हर में है उसे तरह से लिखेंगे यहां पर DQ है यह DQ है यह DF-DQ को बतले आपको QF मिला और बटे में DQ था यह आपने लिखा यह बहुत ही महतबूर्ण कथन आपको मिल रहा है इसको गोब से देखिए यहां आपको मिल रहा है PE DP और यहां आपको मिल रहा है QF DQ अब आपको वापस में लेके चलता हूँ, आपने थेल्स फ्रमें पढ़ा था और उसमें आपने ये देखा था कि ये दी कोई भुजा ये कोई रेखा किसी त्रिबुच की एक भुजा के समाना अंदर खीची जाती है तो वो शेश दो भुजाओं को बराबर अनपात में देख रहे हैं आप यहां पर पी बटे डी पी मिल रहा है जो बराबर है क्यू एफ बटे डी क्यू के तो थेल्स फ्रम में जो आपने पढ़ा था कि एक समाना अंतर एक रेखा यदि किसी भुजा के समाना अंतर कीशी जाती है तो वो शेश दो भुजाओं को बराबर अनु होगी तो आप यहां से उस परणाम पे पहुंछते हैं कि ऐसी इस्तिती में या बात तबी समँआ पि क्यू समाना अंतर होगा तो इस कतन को अप लिखने हैं आपर कि यहां हम को चो रिजल्ट पिल रहा है कि पी-एफ समनांतर, PQ समनांतर EFK, PQ समनांतर EFK, ये भी आपका एक बहुत आमाजपूर्ण परणाम है, इसको आपको ध्यान में रखना होगा, अब इस परणाम को हम अपने ध्यान में रखें और थोड़े इससे को मिटाते हैं, तो इसका बाद देखते हैं, आगे कैसे बढ़ते हैं इसको हमालक सर लिख लें, कि PQ समनांतर है, EFK, अब इससे हम यहाँ से हटा दे, ताकि इसके आगे काम हम यहाँ कर पाएंगे, अब देखिए, ये PQ EFK समनांतर यदि है, तो समनांतर होने करण्ट ये जो कोन है, जिसे हम कोन P कह सकते हैं, वो कोन E के बराबर होगा, वो इस तरह से आप देख रहे हैं कि यह P, Q, E, F के समानतर है और तीर्यक रेखा D उन्हें काट रही है तो यह जो दोनों कोण बनेंगे वो संगत कोण होंगे इसलिए आपसे बराबर होंगे ठीक इस तरह से आप कहा सकते कि कोण Q, कोण F के बराबर है क्योंकि इन दो समानतर काट रही है इसलिए कोण Q और कोण F संगती कोण होंगे और आपसे बराबर होंगे तो इस प्रहणाम को आप लिखें कोण P बराबर कोण E और कोण Q बराबर कोण F तो यह प्रहणाम जब आपको मिलेगा तो आप देखें कोण P और कोण Q त्रिभुष D P Q के हिस्से हैं और ट्रिबुझ ďफ के हिस्से हैं और यादि इने कि किने दो ट्रिबुझों में यदि दो कोन दूसरे त्रिभुज के संगत दो कोनों के बरावर है तो दोनों त्रिभुज सम्रूप होते हैं तो इन दोनों परणामों के अधार पर आप्या है सकते हैं कि त्रिभुज DPQ DPQ समरूप है बढ़े वाले तरभुष DEF के तरभुष DEF के अब फिर से एक बार देख लिए आपने सबसे पहले इन दोरों को समनांतर सिद्ध किया और समनांतर होने को विज़ा से आपने कौन P को कौन E के बराबर बताया और कौन Q को कौन F के बराबर बताया और ऐसी सिद्ध में तरभुष DPQ को तरभुष DEF के समरूप से दिखिया और ये भी आपके एक महत्तुन कथन है इसको आपको याद रखना होगा ये हमने एक कथन के रुपे लिख लिए अब आप देखिए इन दोनों तरभुष को हमने समरूप सिद्ध किया अब इस समरूपता के बाद हमें देखना है कि अगर ये कौन इस कौन के बराबर है ये कौन इस कौन के बराबर है तो आगे इसके साथ हम क्या काम करें तब वाबस हमको इन दोनों छोटे त्रिबूजों पर ध्यान देना पड़ेगा A, B, C और D, P, Q के जो कतन हमें यहां पर मिला था उसको के बाद फिर से हमें इसका उप्योग करना पड़ेगा यहां पर आप देखिए इसको हम फिर से लिखते हैं A, B A, B, D, E यह हमें दिया हुआ था और दूसरा कतन था B, C, B, E, F के अब हम इसको इसके साथ ले रहे हैं यह B, C, B, E, F यह हमें प्रश्ण में दिया हुआ था और अभी आपने सिद्द किया कि यह दोनों त्रिभुज भी समरूप हैं यहां पर आपको मिल सकता है कि D, B बटे D, E बराबर P, Q, बटे E, F P, Q, बटे E, F धान देजिए पहले हमने इसके साथ तुलना किये थी इसके साथ तुलना किये थी अब हम इन दोनों भुजाओं को इन दोनों भुजाओं के साथ ले रहे हैं और दोनों त्रिभुजों मिले रहे हैं इस छोटे त्रिभुज, A, B, C को हम इसके साथ कंपेर कर रहे हैं तुलना कर रहे हैं और इस त्रिभुज को भी इसके साथ तो लाट कर रहा है तो हमको दो प्रणाम मिल रहा है पहले व्लाला प्रणाम हमको इसे और इस बड़े त्रबुच के बीच मिल राए जो आपको यहां से मिला AB बटे DE बराबर BC बटे EF यह आपने पहले जो कतन दिया हुआ तो से लिए और यहां जो आपने त्रमुजों को समरोफ सी लिए ओ के उफिए यह दिि आप बार सकते हैं तो यह पूरा को पुरा का डीी को से स ask तो आम ब्ला है A B B D E, हम इस पूरे को फिर से लिख रहा है लेकिन सिर्फ D P को A B से बदल के लिख रहा है, तो आमको मिला A B B B B D E, बराबर P Q B B E F, अब आप देखिए, यहां ध्यान दीजिए, आपको मिल रहा है A B B B B B B E B B B B B B B E F, और यहां पर आपको मिला हुआ है A B B इसका मतलब है जो दाहिने पक्ष है आपसे बराबर होंगे यदि आप सिर्फ दाहिने पक्ष को ध्यान से देखें तो आपको मिलेगा यहां से आपको मिल रहा है PQU बटे EF बराबर यहां से मिल रहा है B, C बटे, EF अब देखिए इन दोनों भिन्नों में जो आपसे बराबर हैं आप तो हर एक बराबर यहां आँज भी बराबर होगा तो एक बहुत ही मהत पूंट रिज्ट आपको मिल रहा है PBQ बराबर है BC के PQ BC के बराबर है अब आप देखिए हैंपर क्या है यह जो PQ है वो BC के बराबर है यह एक बहुत महत्पूर्ण प्रणाम है जो आपको दोनों त्रिबुजों को सरवंग समसिद्ध करने मदद करने वाला है आपने पहले ही AB के बराबर DP की रशना की थी और AC के बराबर DP की रशना की थी और अभी आप सिद्ध कर रहे हैं कि जो PQ है वो BC के बराबर है यानि BC PQ के बराबर है तो त्रिबुज ABC और त्रिबुज DP Q में आपको बहुत महत्पूर्ण प्रणाम मिलने जा रहे है आपको पहले से पता है कि AB और DP बराबर है AC और DP के बराबर है ये रचना से आपने कहा है और अभी आपने प्रूफ किया कि BC PQ के बराबर है और इस खरण आप कहा सकते हैं कि त्रिबुज ABC त्रिबुज DP Q के सरवांग सम है तो आप इस बात को लिख लें इसलिए यहां से आप आगे जा रहे हैं ये चीज़ आपको मदद कर लिए सरवांग सम कहने के लिए तो आप कहेंगे त्रिबुज ABC त्रिबुज ABC सरवांग सम है त्रिबुज DP Q के और इस ये सरवांग सम है तो आप कहा सकते हैं दोनों समरूब भी हैं तो आप फिर से लिख सकते हैं इसलिए त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज डी पी क्यू सम्रूप भी हैं अब देखिए आप अपने प्रेणाम के लगभग रजदीक पहुँच चुके हैं आपने डी पी क्यू और डी एफ को पहले सम्रूप सिद्ध कर लिया है डी पी क्यू और डी एफ यह आपने सम्रूप सिद्ध किया है और अब ही आप कहा रहे हैं कि ए बी सी डी पी क्यू को सम्रूप है मने डी पी क्यू ए बी सी के सम्रूप है तो अकेला तृभूज इसके बें समरूप है और इस बड़े तृभूज की बें समरूप है इसे प्रणाम था आप कहा सकते हैं ये दोनों तृभूज पी आपस में एक दूसरे का समरूप होंगे तो इस गधन का आप लिखिये तृभूज A, B, C समरूप है झाल झाल